नमस्ते बच्चों आपको मैंने भक्तिकाल पढ़ाया और भक्तिकाल मैं आपको सूर्दास, कबीर, मीरा, आधी के बारे में थोड़ा थोड़ा परिचे आपको दिया था अब हम आज से अपने आपकी जो टेस्ट बुक है जो पाठे पुस्तक है उसमें से मैं आपको एक-एक कभी पढ़ाना शुरू कर रही हूँ तो सबसे पहले मैं आपको कबीर पढ़ाना चाहती हूँ कबीर के बारे में मैंने आपको पहले परिचे दे दिया था कि कबीर निर्गुन परमपरा के प्रमुख कभी रहे हैं और आज हम कबीर की पद पढ़ेंगे और आपको मैंने इसके बारे में थोड़ा बता दिया था क्योंकि पद पढ़ने से पहले आवशक है कि हम उस कवी की विचार धारा को अच्छे से जान ले तो कबीर निर्गुनवादी थे और वो सगुन जो धारा है उसका विरोध करते थे और कबीर ही कहते हैं कि मेरे जो ब्रह्म है मेरे जो राम है वो एक अविनासी है और पर ब्रह्म है और एक बात मैंने कल के ही वीडियो में आपको बताए थे कि सुफी जो कभी है वो अपने आपको जो प्रेमी और प्रियतम और प्रयतमा की जो श्रेनी देते हैं जी वो रातमा को उसके जो कबीर है वो भरते परमपरा के अनुसार ही स्वयम को पत्नी मानते हैं और जो परमात्मा है उसको वो पत्नी मानते है जबकि सूफी जो का विधारा है उसमें जो परमात्मा है वो प्रियत्मा है और जो भक्त है वो प्रियत्म है तो यहीं पर यह जो पद है कबीर का यह काफी प्रसिद्ध पद है और यह बहुत आप पढ़ेंगे इसको फस्टेर से लेके आप एमे तक हिंदी में इस पद को बार बार पढ़ेंगे क्योंकि यह पद कबीर की एक ऐसी विचारधारा को हमारे सामने लेकर आते हैं जिसमें जो भरते विचारधारा है कि हमारे यहाँ जो जो शादी में परमपराई होती हैं और उनको किस तरह से कबीर ने प्रतीक पनााकर प्रतीक के माध्यम से किस तरह उपमाये देकर उन्होंने जीवात्मा और परमात्मा का मिलन इसमें दिखाया है उसका वर्नन यहाँ पर किया है कभी ने दुलहनी गावहु मंगलाचार हमारे घर आये हो राजा राम भरतार तनरत कर मैं मनरत करी हूँ पांचो तत्व बाराती राम देव मुरिपाहुने आये मैं जोबन मदमाती सरीर सरोवर वेदी करी हूँ ब्रह्मा वेद उचार राम देव संग बाहर ले हूँ धनिधन भाग हमार सुर्ते तीसों कोति काए मुनिवर सहंस अठासी कहे कभीर हम व्याह चले हैं पुरुष एक अविनासी ये एक पद है और ये काफी महतोपूर है व्याख्या की दृष्टी से भी तो कभीर यहाँ पर कहते हैं कि मेरे जो राजाराम है वो मेरे प्रियतम है वो मेरे भरतार है हमारे देशज भासा में जो भरतार कहा जाता है वो पती को कहा जाता है तो वो कबीर कहते हैं जिवात्मा कह रहे हैं यहाँ परमात्मा जिवात्मा और परमात्मा का मिलन है दुलहन गाहूं मंगलाचार हे दुलहनियों हे इस्त्रियों हे सुहागन इस्त्रियों तुम मंगलाचार मंगलगान गाओ क्यों गाओ क्योंकि हमारे घर आये हो राजा राम भरतार आज मेरे घर पर मेरे राजा राम जो ब्रह्म है दसरत पुत्र राम यहाँ पर नहीं है यह पर ब्रह्म परमातमा राम है वो राजा राम मेरे भरतार, मेरे प्रियतम, मेरे पती बनकर आ रहे हैं इसलिए तुम उनका स्वागत करो मंगलगान गाओ तन रत करी मैं मन रत करी हूँ और वो कबा रहे हैं जब मैंने अपने तन को, अपने शरीर को उसमें रत कर लिया है डुबो दिया है, निमगन कर लिया है और मन को भी उसमें मैंने डुबो दिया है पांचो तत्व बाराती और जो पांच तत्व है, देखिए मैंने कहा है प्रतीक पांच तत्व है, आकाश, जल, प्रत्वी, वायू, अगनी और ये जो पांचो तत्व है इन सबसे जो हमारा हम मानते हैं कि जल्द, वायू, आकास, प्रत्वी, अगनीन से हमारा शरीर बना है तो ये पांचो तत्व है ब्रमांड में है और ये ब्रमांड से ही हमारा शरीर भी बना है तो ये जो पांचो तत्व है ये बराती बनकर मेरे उस राम के साथ, मेरे परमात्मा के साथ आ रहे हैं और ये जो पांचो तत्व है आकाश, वायू, अगनी, जल और प्रत्वी ये सारे मिलकर बराती बनकर आ रहे हैं रामदेव मोरे पाहु ने आये वो रामदेव वो परब्रह्म परमात्मा मेरे पाहु ने महमान अथीती बन कर आये हैं मैं जोवन में माती और मैं उनके अथीती बन कर आने में अपने आपको धन्यभाग समझ रही हूँ इत्रा रही हूँ एक तरह से प्रसन्यचित हो रही हू और सरीर सरोवर वेदी करी हूँ जो शरीर रूपी सरोवर है रूपकलंकार आ गया है अनायास वो सरीर रूपी सरोवर तालाब जो है वेदी करी हूँ उसको मैंने वेदी बना लिया है जब शादी होती है तो एक वेदी बनाई जाती है जिसमें लाग जलाई जाती है और फिर वेदों का उच्चारन किया जाता है मंत्रों का शादी में वैसे ही ब्रह्मा वेद उचार और वो कहते हैं कि इस जीवात्मा और परमात्मा के मिलन में शादी में जो ब्रह्मा है वो वेदों का उच्चारन कर रहे हैं रामदेव संग भाहवरी ले हूँ, मैं उस रामदेव के संग, उस भरतार, उस परमात्मा के संग भाहवरी ले हूँ, भाहवरी मतलब फेरे लेना, उसके साथ बंद जाना, धनी धनी भाग हमार, और ऐसा करके मेरा जो भग्य है वो धन्ने हो गया है, मैंने अपने आपको धन आत्मा से बांध कर और उस शादी में को न आए है सुर 33 कोतिक आए 33 किरोड देवी देवता हमारे यहाँ माने जाते है 33 करोड देवी देवता है यह नहीं है यह अलग प्रशन है लेकिन माना जाता है कि 33 करोड देवी देवता और breasts मियर सहस 88 88 हजार मुनीवर भी उस शादी में आए हैं कहे कबीर हम ब्याह चले हैं कबीर कहते हैं कि मैं उस अविनासि पूरुष उस परमात्मा के साथ देहा कर चले गया हूं जूड़ गया हूं यानी आत्मा और परमात्मा का मिलन हो गया है तो यह एक अद्वेत वात की जिवात्मा जो परमात्मा और आत्मा दोनों एक ही है जन्म के बंधन के कारण वो अलग-अलग हो गई है लेकिन यहाँ पर उस जिवात्मा और परमात्मा का मिलन हो गया और इसलिए मैं उस परमात्मा के साथ आज एकाकार हो गया हूँ तो इस तरह कभीर ये कहते हैं कि उस परमात्मा और जिवात्मा के मिलन का जो आनंद है वो आनंद एक प्रियतम और प्रियमत्मा के मिलन के आनंद जैसा ही है और उसके लिए उतना ही उतसव उतना ही खुशी मनाई जाने चाहिए जितनी खुशी हम एक शादी में मनाते हैं दूसरा जो पद है गोविंद हम ऐसे अपरा दी यह उपर वाले जो पद है उससे बिलकुल अलग है इसकी विचारधारा और उपर वाले पद में जो भाव है वो बराबर का भाव है उस परमात्मा से मिलन का भाव जो है वो बरावर का भाव है जीवात्मा और परमात्मा में कोई भेद नहीं है यहाँ पर जो भाव है वो थोड़ा दास से भाव आ गया है अपने आपको अपरादी महसूस करना अपने आपको ये महसूस करना कि हम उस परमात्मा को किस तरह भुला देते हैं उसका वर्णा निस्पद में कवेर ने किया है गोविंद हम ऐसे अपरा दी जिन प्रभु जीव पिंड था दिया तिसकी भाव भगति नहीं साची परधन परतन परतिय निंदा पर अपवाद न छूटे आवागमन होत है फुनिपुनी इह पर संग न छूटे जीगर कथा होत हरी संतन एक निमिसने कीन में फेरा लंपट चोर धूत मतवारे तिन संग सदा बसेरा दया धरम और गुरू की सेवा ए संपूतन नहीं दीन दयाल क्रपाल दामोदर भगति बचली बिहारी कहत कबीर भरी जन रांखों हरी सेवा करो तुमारी गोविंद एक तरफ कबीर के रोध करते हैं सगोन विचार धारा के और जाने अन जाने गोविंद दामोदर दीन दयाल भगत वत्सल बिहारी आदि शब्द यहां पर आगे हैं आप खुद देखिए तो यह शब्द जो सगोन विचार धारा के कभी है उन्होंने कृष्ण के लिए काम में लिया है और निर्गुन में इनका प्रियोग नहीं है लेकिन कभीर ने यहां पर प्रियोग किया है लेकिन फिर भी कभीर जो बात करते हैं वो निर्गुन की ही करते हैं नाम भले गोविंद का आगया हो बिहारी का आगया हो दामोदर का आगया हो लेकिन बात कभीर निर्गुन की ही करते हैं तो कदीर कहते हैं कि हे गोविंद, हे इश्वर, हे ब्रह्म, हम ऐसे अपरादी है, कैसे अपरादी है, कि जिस प्रभू ने हमें जीवन दिया, जीव पिंड धा दिया, पिंड शरीर, जीव जीवात्मा, जिसकी भाव भगति नहीं सांची, उसके सच्चे रिधे से हमने कभी क कोई भगति नहीं की, तो हमने क्या किया, परधन, परतन, दूसरे का धन, दूसरे का शरीर, परतिये दूसरे की स्त्री, परनिंदा और परपवाद ने छूटे, हमसे दूसरे के धन को देखकर हम प्रसन नहीं होते, दूसरे के शरीर और स्वास्ते को देखकर हम प्रसन नही हैं पर निंदा हम दूसरे की निंदा करके प्रसंद होते हैं पर अप वाद ने छूटे और दूसरों की बुराईयां हम करते हैं यह हम से छूटता नहीं है जबकि हमें करना क्या चाहिए था कि जिस इश्वर ने हमको शरीर और जीवन दान दिया जीव दिया उसको हम भूल ग हम बार बार पैदा होते हैं बार बार मरते हैं यह उपर संग ने छूटे इतना होने का बाद भी हम क्यों जन्म ले रहे हैं क्यों मर रहे हैं क्योंकि हमारी मोक्ष नहीं हो रही है और मोक्ष क्यों नहीं हो रही है क्योंकि हम उस इश्वर को याद नहीं करते हैं हम तो ऐसे कामों में लगे हुए हैं जो हमें नहीं करना है जींगर खता होत हरी संतन एक निमस ने कीनी में फेरा जिस घर में हरी भजन होते हो हरी की कथा होती हो सत्संग होता हो एक निमस एक पल भर के लिए भी मैं वहाँ पर रुखता नहीं हूँ वहाँ पे घुमता नहीं हूँ फेरा नहीं डालता हूँ गुजरता नहीं हूँ और मैं क्या करता हूँ लंपट चोर धूत मतवारे जो लंपट है चोर है धूरत है मतवाले हैं उनके साथ हमेशा मैं रहना चाहता हूँ दया धर्म और गुरु की सेवा ए संपूतन नहीं ये सब मैं अपने आपको अच्छा मैसूस नहीं करता हूँ दया धर्म और गुरु की सेवा ये सब मेरे अच्छे लक्षन नहीं है ये मैं नहीं करता हूँ हे दीन दयाल हे क्रपालू दामोदर हे भक्त वत्सल भिहारी कहत कबीर भीर जनी रांखो हर सेवा करो तुमारी हे इश्वर मैं किस तरहें आपकी सेवा करूँ मैं क्या करूँ मैं ऐसा हो गया हूँ इतना बड़ा अपरादी हो गया हूँ कि ये सारे कारे जो मुझे नहीं करने चाहिए वो मैं कर रहा हूँ और जो मुझे करना चाहिए वो मैं नहीं कर रहा हूँ तो यहाँ पर कभीर अपने आपको एक तरह से कोसना, एक तरह से अपने आपको सजग करना, एक तरह से कहना कि मुझे जो करना चीए वो मैं नहीं कर रहा हूँ तो हे प्रभू मैं आपका अपरादी हो गया हूँ और ऐसा अपरादी हो गया हूँ जिसके हे दीन दयाल, हे दामोदर, हे करपालू आप ही मेरा उद्धार कर सकते हो पाकि मैंने कोई भी ऐसा कार्य नहीं किया जिससे आप मेरा उद्धार करो तो हे गोविन मैं आपका अपरा दूंगी एक बार आप इनको पढ़िए और यह जो किताब है यह दिखिए वीडियो में कावे कलश डोक्टर किरन शर्मा की किताब है आपको यह मिल जाएगी चोड़ा रास्ता में तो आप महां से इसको खरीद लीजिए तो इसके पद अगर आप देखकर पढ़ेंगे तो आ आपनिवाद